हेलो बच्चों, welcome to Ideal COACHING CLASSES AKOLA। Dear students, आज हम लेकर आए हैं lecture number second body fluid and circulation. इसके पहले lecture में अपन ने स्टडी किए हैं, एक नया चैप्टर अपन ने स्टार्ट किए हैं जो ह्यूमन फिजियो से बिलोंग करता है। चैप्टर नंबर 15 आता है और उसमें अपन ने पढ़े हैं बॉडी फ्लूइड एंड Circulation को स्टार्ट किए थे और उसका इंट्रोडक्टिव पार्ट और उसी के साथ साथ अपन ने जो है Plasma के बारे में स्टडी किए हैं। उसके बाद में जो है अपन lecture नंबर सेकंड लेकर आए हैं और इस lecture में अपन को स्टडी करना है Formed Elements. तो आइए अब अपन जो है Formed Elements की स्टडी स्टार्ट करते हैं और Formed Elements को अपन देखते हैं। Formed Elements जो आ रहा है तो Formed Elements अपन को नियरली कितना परसेंट मिलता है तो ऑलरेडी सभी को पता है, पिछले lecture में अपन ने इसको इस टॉपिक को कंटिन्यू किए थे और Formed Elements भी अपन देख रहे थे। तो Formed Elements जो आते हैं अपने पास में कितना परसेंट था, तो Formed Elements अपन बताते हैं यहाँ पर 45%। Formed Elements कितना हो गया यहाँ पर 45% जो है Formed Elements है। और अकॉर्डिंग टू एनसीईआरटी, एनसीईआरटी के हिसाब से अपन इसको लेते हैं और एनसीईआरटी के अपन स्टडी करते हैं। तो एनसीईआरटी में पेज नंबर 194 पर अपन को लिख कर देता है, एनसीईआरटी के अंदर बता कर देता है कि Formed Elements जो आ रहे हैं तो Formed Elements इंक्लूड करेगा किसको, तो Formed Elements इंक्लूड्स, अब किसको इंक्लूड्स करता है ये, तो Formed Elements इंक्लूड Erythrocytes. किसको करेगा ये इंक्लूड बताओ यहाँ पर, it include erythrocytes, leucocytes, erythrocytes, leucocytes and last में अपन देखते हैं एंड थ्रोम्बोसाइट्स। और किसको इंक्लूड करेगा यहाँ पर ये erythrocytes, leucocytes and and thrombocytes, इसको जो है यहाँ पर इंक्लूड करेगा Erythrocytes, ल्यूकोसाइट्स एंड थ्रोम्बोसाइट्स। इस तरह से अपन जो है इसकी स्टडी करते हैं। तो फॉर एग्जांपल इसको समझने के लिए अपन बताते हैं कि Blood का जो वॉल्यूम आ रहा था कि 100% जो है अपन को इसमें Blood मिलेगा, 100% जो है Blood है इसमें, और इसमें अपन बताते हैं इसको कि 100% जो Blood आ रहा है तो Blood में, Blood में जो है एक पोर्शन आता है 55% का जो ऑलरेडी अपन ने पिछले lecture में lecture नंबर 1 में कवर किए हैं। और सेकंड पोर्शन आता है यहाँ पर Formed Elements का, और Formed Elements की अपन बात करते हैं तो Formed Elements अपन को मिलते हैं यहाँ पर 45%। एनसीईआरटी जो लिखकर देती है कि Formed Elements इंक्लूड किसको करेगा, ये इंक्लूड करता है Erythrocytes को।
ये इंक्लूड करेगा ल्यूकोसाइट्स को, ये इंक्लूड करता है थ्रोम्बोसाइट्स को। लेकिन अपन ने जो है इसके पहले lecture में, lecture फर्स्ट में अपन बता रहे थे कि जो इंक्लूड कर रहा है यहाँ पर Erythrocytes, ल्यूकोसाइट्स एंड थ्रोम्बोसाइट्स को, यहाँ पर इरिथ्रो Erythrocytes अपन बता रहे थे कि Erythrocytes जो आ रहा है ये इंक्लूड होता है Formed Elements के अंदर। किसको अपन इंक्लूड करते हैं Formed Elements के अंदर? तो यहाँ पर इंक्लूड किया जाता है Erythrocytes को। और उसके बाद में अपन बात करते हैं कि इसका जो पोर्शन बचा हुआ रहता है तो वन टू टू परसेंट में अपन बताते हैं यहाँ पर ल्यूकोसाइट्स को। किसको बताना है अपन को यहाँ पर? ल्यूकोसाइट्स को। एंड उसके बाद में बताना है अपन को थ्रोम्बोसाइट्स को। Erythrocytes की अपन बात करते हैं तो एरिथ्रोसाइट जो है थोड़ा सा अगर इसको अपन आउट ऑफ सिलेबस लेकर जाते हैं तो आउट ऑफ सिलेबस अगर इसको लेकर जाएंगे तो Formed Elements जो आ रहा है तो Formed Elements इंक्लूड करता है Erythrocytes को। Formed Elements किसको इंक्लूड करेगा यहाँ पर? तो Formed Elements इंक्लूड करता है Erythrocytes को। और उसके बाद में अपन देखते हैं कि ल्यूकोसाइट्स एंड थ्रोम्बोसाइट्स की अपन बात करते हैं तो इसको इंक्लूड किया जाता है आउट ऑफ एनसीईआरटी के अपन बात करते हैं तो इसको इंक्लूड किया जाता है बफी कोट में। पहले lecture में अपन बताए हैं इसको, अपन ने देखे इसको पहले lecture में कि बफी कोट में जो है अपन किसको इंक्लूड करेंगे। बफी कोट में जो है इंक्लूड किया जाता है ल्यूकोसाइट्स एंड थ्रोम्बोसाइट्स को। हो गया यहाँ तक क्लियर। और अपन जो है एनसीईआरटी भी कवर करते हुए चलेंगे और उसी के साथ साथ में जो है आउट ऑफ सिलेबस भी अपन इसको लेकर जाना है, क्योंकि आउट ऑफ सिलेबस अपन इसको इसलिए लेकर जा रहे हैं कि अपन को जो है अपना बेस स्ट्रॉन्ग करना है और बेसिक बेसिक चीजें अपन को पढ़ना है। बेसिक बेसिक चीजें अपन जो है स्टडी करेंगे तो अपना जो है बेसिक कंसेप्ट जो रहते अपने उसी के साथ में जो है क्लियर होते हुए क्लियर हो जाएंगे और उसी को क्लियर करते हुए अपन को चलना है। तो सबसे पहले अपन ने बात की है एनसीईआरटी का जो स्टेटमेंट आया है कि एनसीईआरटी में पेज नंबर 194 की अपन बात करते हैं तो पेज नंबर 194 पर क्या बताता है अपन को कि Formed Elements जो आ रहे हैं, Formed Elements nearly constitute 45%। Formed elements कितना मिलेगा अपन को कि Formed Elements जो आ रहा है ये रहता है नियरली 45% और इसमें इंक्लूड अपन किसको करेंगे तो it include erythrocytes, it include leukocytes and it include thrombocytes. इस तरह से जो है एनसीईआरटी अपन को बता कर देती हैं कि Formed Elements की अपन बात करते हैं तो Formed Elements जो आ रहा है तो Formed Elements जो है Erythrocytes को भी इंक्लूड करेगा, ल्यूकोसाइट्स को भी इंक्लूड करेगा and last one is thrombocytes को भी इंक्लूड करेगा। और थोड़ा सा उसको अपन जो है आउट ऑफ सिलेबस लेकर जाते हैं तो आउट ऑफ सिलेबस में अपन बताते हैं कि जो ल्यूकोसाइट्स आ रहा है एंड थ्रोम्बोसाइट्स आ रहा है इसको अपन रखते हैं बफी कोट में। तो याद रखना है अपन को सिर्फ कि Formed Elements जो आ रहा है ये इंक्लूड करेगा Erythrocytes को, ल्यूकोसाइट्स को एंड थ्रोम्बोसाइट्स को। Erythrocytes की अपन बात करते हैं, ये मिलता है अपन को 98 टू 99%।
कितना मिलेगा ये? 98 टू 99% अपन को जो है Erythrocytes मिलेगा। Erythrocytes is also known as red blood cells, that is RBCs. क्या बोला जाएगा Erythrocytes को? Erythrocytes is also known as RBCs, that is red blood cells. उसके बाद में अपन बात करते हैं यहाँ पर ल्यूकोसाइट्स एंड थ्रोम्बोसाइट्स की। तो ल्यूकोसाइट्स एंड थ्रोम्बोसाइट्स जो आ रहा है ये रहता है अपने पास में कितना, तो इसको अपन बताते हैं यहाँ पर वन टू टू परसेंट। कितना बता देंगे इसको अपन यहाँ पर वन टू टू परसेंट में अपन को जो है क्या मिलेगा यहाँ पर ल्यूकोसाइट्स एंड थ्रोम्बोसाइट्स। तो आइए सबसे पहले जो है अपन स्टडी करते हैं Formed Elements में। फर्स्ट टॉपिक को कवर करते हुए चलना है और फर्स्ट टॉपिक जो आ रहा है अपने पास में उसके अपन को स्टडी करना है। तो फर्स्ट टॉपिक जो है Erythrocytes, इसको अपन स्टार्ट करते हैं। Erythrocytes जो आ रहा है तो erythrocytes is also known as, तो Erythrocytes को क्या बोला जाता है कि erythrocytes is also known as, इसको अपन बोलते हैं यहाँ पर Red Blood Cells. क्या बोलेंगे बेटा इसको अपन बोलो, इसको बोलते हैं अपन red blood cells that is RBCs. क्या बोला जाएगा इसको कि erythrocytes is also known as, इसको बोला जाता है Red Blood Cells RBCs. पहला स्टेटमेंट अपन इसका जो है कवर करते हुए चलते हैं और पहला स्टेटमेंट अपन देखते हैं कि RBC जो रहता है, RBCs को अपन क्या बोलेंगे, तो इसको बोला जाता है मोस्ट अबंडेंट सेल्स। क्या रहता है ये? Most abundant, it is a most abundant cell in blood. क्या रहता है ये कि it is a most abundant cells और कहां पर है? Blood के अंदर। एक एडल्ट मैन की अपन बात करते हैं और उसमें एक एवरेज अपन को बताना है कि एक एडल्ट के अंदर एवरेज अपन को कितना मिलेगा। एनसीईआरटी अपन को लिख कर देती है थर्ड लाइन में, बताती है अपन को कि एडल्ट एज जो आ रहा है तो ब्रैकेट में अपन को मैन की बात करते हैं। तो इसमें अपन देखते हैं कि एडल्ट एज में जो है RBCs कितना मिलेगा। एनसीईआरटी को अपन अभी कवर कर रहे हैं तो एनसीईआरटी के अंदर क्या बता कर देते हैं कि एडल्ट एज के अंदर अपन को जो है five to five point five million mm cube inverse कितना मिलेगा ये? Five to five point five million mm cube inverse अपन को जो है क्या मिलेगा यहाँ पर? Erythrocytes मिलेगा। ये एडल्ट की बात कर रहे हैं अपन, जो एनसीईआरटी अपन को बता कर देती हैं। और थोड़ा सा इसको अपन जो है आउट ऑफ सिलेबस भी लेकर जाते हैं। अपन को जो है फीमेल में देखना है और मेल में देखना है। तो फीमेल की अपन बात करते हैं, फीमेल के अंदर कितना RBCs अपन को मिलेगा। तो फीमेल की अपन जो है यहाँ पर बात करते हैं कि फीमेल में अपन को RBCs कितना मिलेगा। तो फीमेल में मिलता है ये four point five two five million mm cube inverse. कितना मिलेगा ये? Four point five two five.
million mm cube inverse जो है फीमेल के अंदर अपन को क्या मिलेगा, RBCs मिलता है। और मेल की अपन बात करते हैं तो मेल में अपन को जो RBCs मिलेगा, मेल की अपन यहाँ पर बात करते हैं, मेल के अंदर अपन को जो RBCs मिलेगा ये अपन बताते हैं यहाँ पर 5 to 5.5 million mm cube inverse. कितना रहेगा ये, 5 to 5.5 million mm cube inverse जो है मेल में अपन को RBCs मिलता है। ये दोनों भी टॉपिक जो आ रहे हैं अपने पास में ये है आउट ऑफ एनसीईआरटी। एनसीईआरटी के अंदर जो है सिर्फ यही लिख कर दिया है कि एडल्ट एज की अपन बात करते हैं तो एडल्ट एज में जो RBCs आ रहा है, RBCs के जो सेल्स अपन को मिलेंगे ये रहते हैं कितने, 5 to 5.5 million mm cube inverse. कितने रहेंगे ये, 5 to 5.5 million mm cube inverse. और उसके बाद में अपन बात करते हैं तो ये अपन को मिलते हैं 50 लाख टू 55 लैक्स, क्योंकि 1 मिलियन इज इक्वल्स टू, तो 1 मिलियन इज इक्वल्स टू अपन बोलते हैं यहाँ पर कितना, 10 लाख हो गया। यहाँ तक कि अपन पहले देख रहे हैं कि most abundant cell in blood, blood की अपन बात करते हैं तो Blood के अंदर जो है मोस्ट अबंडेंट सेल आ गया यहाँ पर RBCs. एडल्ट एज में जो है एवरेज अपन बता रहे हैं कितना मिलेगा ये, तो मिलता है अपन को 5 to 5.5 million mm cube inverse. उसके बाद में जो है नेक्स्ट अपन कवर करते हुए चलते हैं कि इसका शेप किस तरह से रहेगा। इसकी शेप की अपन बात करते हैं तो इसका जो शेप आता है अपने पास में, शेप इसका किस तरह से मिलेगा उसको अपन कवर कर लेते हैं। तो मोस्टली जो है यहाँ पर मोस्ट ऑफ द मैमल्स अपन बात करते हैं, मोस्टली जो है मैमल्स को इंक्लूड करना है इसमें। तो शेप अपन जो बताते हैं इसका बाइकॉनकेव एंड इन्यूक्लिएटेड, क्या बता देंगे इसको अपन यहाँ पर, biconcave and enucleated. Enucleated means क्या हो रहा है, तो इन्यूक्लिएटेड का मीनिंग अपन बताते हैं यहाँ पर। इन्यूक्लिएटेड जो आ रहा है तो इसको अपन बता देंगे डिवाइड ऑफ न्यूक्लियस। क्या बताना है अपन को इन्यूक्लिएटेड को, इन्यूक्लिएटेड को अपन बताते हैं यहाँ पर डिवाइड ऑफ न्यूक्लियस। मतलब क्या हो रहा है कि इसके अंदर जो है न्यूक्लियस एब्सेंट है। क्या बताएंगे अपन यहाँ पर, बोलो, इसमें अपन को बताना है कि इसके अंदर जो है न्यूक्लियस एब्सेंट है। क्या बताएंगे इसको अपन यहाँ पर, इसके अंदर जो है न्यूक्लियस एब्सेंट है। तो इसका शेप की अपन बात करते हैं तो बाइकॉनकेव एंड इन्यूक्लिएटेड जो है अपन को मिलेगा। इसके बाद में थोड़ा सा और शेप के बारे में अपन डिटेल स्टडी करेंगे। और बाइकॉनकेव शेप रहने की वजह से जो है इसमें अपन को हेमोग्लोबिन फुलफिल्ड मिलेगा। किसकी बात करें अपन यहाँ पर अब, हेमोग्लोबिन की। तो इसका जो शेप अपन बता रहे हैं, शेप जो है इसका।
इस तरह से जो है बाइकॉनकेव शेप अपन देख रहे हैं, उसका कटिंग अगर अपन करते हैं RBCs का, Red Blood Cells का कटिंग करेंगे अपन, तो Red Blood Cells का कटिंग करने के बाद में जो है Red Blood Cells के अपन कटिंग करते हैं और Red Blood Cells का कटिंग करने के बाद में अपन बताते हैं कि बाइकॉनकेव शेप अपन को मिलेगा और बाइकॉनकेव शेप जो आ रहा है RBCs, तो बाइकॉनकेव शेप अपन बताते हैं तो इसमें जो है फुलफिल्ड अपन को मिलेगा आयरन कंटेनिंग पिगमेंट। क्या मिलेगा अपन को यहाँ पर? इसके अंदर जो अपन को फुलफिल्ड मिलता है आयरन कंटेनिंग पिगमेंट। और आयरन कंटेनिंग पिगमेंट की अपन बात करते हैं तो आयरन कंटेनिंग पिगमेंट जो आता है अपने पास में उसको अपन बोलते हैं यहाँ पर हेमोग्लोबिन। क्या बोलेंगे अपन यहाँ पर इसको? आयरन कंटेनिंग प्रोटीन पिगमेंट या फिर आयरन कंटेनिंग प्रोटीन कॉम्प्लेक्स। तो आयरन कंटेनिंग प्रोटीन कॉम्प्लेक्स जो आ रहा है तो उसको अपन बोलते हैं यहाँ पर हेमोग्लोबिन। क्या बोलेंगे अपन यहाँ पर? हेमोग्लोबिन। और हेमोग्लोबिन जो रहता है इसके अंदर फुलफिल्ड रहता है। तो आइए अब बात करते हैं अपन इसमें हेमोग्लोबिन की। किसकी अपन बात करेंगे यहाँ पर? अब अपन कवर करते हुए चलते हैं हेमोग्लोबिन को। हेमोग्लोबिन जो आ रहा है अपने पास में, तो हेमोग्लोबिन जो है दो वर्ड से मिलकर बनता है। एक वर्ड अपन बताते हैं यहाँ पर हेम, पहला वर्ड अपन कौन सा बताएंगे? हेम। और दूसरे वर्ड की अपन बात करते हैं तो दूसरा आता है यहाँ पर ग्लोबुलिन। हेम की अपन बात करते हैं तो डायरेक्ट जो है एनसीईआरटी के अंदर हेमोग्लोबिन के अकॉर्डिंग एक स्टेटमेंट लिख कर देता है और एनसीईआरटी के अंदर बताकर अपन को देता है। वो क्या लिख कर देता है कि हेमोग्लोबिन जो आ रहा है तो ये रहता है अपने पास में ions containing, ions containing protein complex. क्या आ गया यहाँ पर? आयंस कंटेनिंग प्रोटीन कॉम्प्लेक्स। मतलब क्या हो रहा है इसमें तो दो पार्ट्स अपन जो बता रहे हैं, तो एक अपन बात कर रहे हैं पहले यहाँ पर हेम की। किसकी बात कर रहे हैं अपन इसमें? हेम की। तो हेम जो रहता है हेम में इंक्लूड करता है आयंस को। किसको इंक्लूड करेगा हेम में? आयंस को। और सेकंड अपन बात करते हैं यहाँ पर, सेकंड आता है इसमें ग्लोबुलिन। सेकंड कौन सा आ जाएगा बेटा यहाँ पर? तो सेकंड अपन बताते हैं इसके अंदर ग्लोबुलिन। और ग्लोबुलिन जो आता है इसको अपन बोलते हैं यहाँ पर प्रोटीन। क्या रहेगा ग्लोबुलिन? प्रोटीन। तो हेमोग्लोबिन की अपन बात करते हैं तो ये रहता है अपने पास में आयंस कंटेनिंग प्रोटीन कॉम्प्लेक्स। क्या करेगा ये? आयंस कंटेनिंग प्रोटीन कॉम्प्लेक्स। और due to the presence of haemoglobin, haemoglobin जब प्रेजेंट रहता है, हेमोग्लोबिन की प्रेजेंट रहने की वजह से ही जो है RBCs का कलर अपन को रेड मिलता है। RBCs का कलर अपन को कैसे मिलेगा यहाँ पर? रेड मिलेगा। अब इसमें जो है थोड़ा सा अपन देखते हैं कि हेमोग्लोबिन जो आ रहा है तो इसके अंदर आयंस की अपन बात करते हैं तो आयंस क्या करते हैं, तो इसके अंदर जो है हेमोग्लोबिन अपन बात करते हैं तो जो प्रोटीन आ रहा है और उसी के साथ साथ में जो आयंस आ रहे हैं तो इसमें अपन बता देते हैं कि इसका फंक्शनिंग क्या रहता है। तो इसका जो मेन फंक्शनिंग भी अपन देखते हैं ये फंक्शनिंग क्या करेगा ये, तो ये फंक्शनिंग करता है ट्रांसपोर्ट ऑफ।
ट्रांसपोर्ट ऑफ गैसेस क्या करता है इसका फंक्शनिंग, ट्रांसपोर्ट ऑफ गैसेस। और कौन सी गैसेस रहती है तो इसको अपन यहाँ पर बता देते हैं ट्रांसपोर्ट ऑफ रेस्पिरेटरी गैसेस। कौन सी बता देना इसके अंदर बेटा कि ट्रांसपोर्ट ऑफ, बोलो ट्रांसपोर्ट ऑफ रेस्पिरेटरी गैसेस। कौन सी वाली आ जाएंगी यहाँ पर, transport of respiratory gases. Respiration जो करवा रही हैं गैसेस कौन सी है, ऑलरेडी सभी को पता है कौन सी गैसेस की अपन बात कर रहे हैं यहाँ पर। तो गैसेस जो आ रही हैं इसके अंदर O2 और CO2 की बात कर दी है, ऑक्सीजन की और कार्बन डाइऑक्साइड की अपन को जो है यहाँ पर बात करना है। अब हो गया यहाँ पर के हेमोग्लोबिन भी अपन ने देखे हैं। अब इसमें जो है हेमोग्लोबिन का कंटेंट अपन को कितना मिलता है, हेमोग्लोबिन जो है अपन को Blood के अंदर कितना मिलता है उसकी बात कर दी है। तो हेमोग्लोबिन को अपन आगे लेकर चलते हैं कि Blood के अंदर अपन को कितना मिलेगा। तो उसके लिए एक स्टेटमेंट यहाँ पर लिख कर देता हूं कि एवरी 100 ml ऑफ Blood, एनसीईआरटी के अपन बात कर रहे हैं, पेज नंबर 194 न्यू एनसीईआरटी और पेज नंबर 279 ओल्ड एनसीईआरटी। तो एवरी 100 ml ऑफ Blood किसकी बात कर रहे हैं बेटा अपन यहाँ पर, एवरी 100 ml ऑफ Blood 12 टू 16 ग्राम हेमोग्लोबिन कितना मिलेगा, एवरी 100 ml ऑफ Blood पर अपन को जो है 12 टू 16 ग्राम क्या मिलेगा यहाँ पर हेमोग्लोबिन, जिसको अपन एचबी से बताएंगे। क्या मिलता है अपन को यहाँ पर 12 टू 16 ग्राम क्या मिल जाएंगे इसमें, तो 12 टू 16 ग्राम अपन को मिलता है यहाँ पर हेमोग्लोबिन। इसको याद रखना है। थोड़ा सा इसको अपन और आउट ऑफ सिलेबस लेकर जाते हैं। अभी यहाँ तक तो बात अपन ने जो किए हैं, ये जो अपन बात कर रहे हैं तो ये एनसीईआरटी को अपन कवर किए हैं कि ions containing protein complex, transport of gases, page number 194। और उसके बाद में अपन बता रहे हैं कि फंक्शनिंग क्या कर रहा है, तो अपन इसको देखे हैं तो बता रहे हैं कि रेस्पिरेटरी गैसेस का फंक्शनिंग करेगा यहाँ पर, यहाँ तक कवर हो गया। उसके बाद में नेक्स्ट अपन ने बोले हैं कि एवरी 100 ml ऑफ Blood, ये भी एनसीईआरटी का ही स्टेटमेंट है कि एवरी 100 ml ऑफ Blood की अपन बात करते हैं तो एवरी 100 ml ऑफ Blood में जो है 12 टू 16 ग्राम अपन को मिलता है हेमोग्लोबिन। कितना मिलेगा अपन को यहाँ पर, 12 टू 16 ग्राम जो है अपन को हेमोग्लोबिन मिलता है। अब इसके बाद में बात करते हैं कि RBCs के अपन ने जो बात की थी, याद आ रहा होगा ये वाला कि RBCs के अंदर जो है हेमोग्लोबिन अपन को फुलफिल मिलेगा, ये वाली स्लाइड के अपन बात किए थे। तो ये जो डायग्राम अपन बनाकर बता रहे थे इस तरह से इसको बताया ना अपन ने, यहाँ पर ये दिख रहा है कि इसका अपन बता दिए इसको क्या बाय कॉन्केव शेप अपन बता रहे हैं। ये न्यूक्लिएटेड मतलब जो है न्यूक्लियस इसके अंदर एब्सेंट है और सेल के जितने भी ऑर्गेनल्स आ रहे हैं तो सारे के सारे ऑर्गेनल्स जो है यहाँ पर एब्सेंट है। अब इसके बाद में जो है अपन बात करते हैं each RBCs contain how many haemoglobin. किसकी बात करेंगे अपन यहाँ पर, ईच RBCs कंटेन, ईच RBCs मतलब Red Blood Cells की अपन बात कर रहे हैं, तो ईच RBCs कंटेन 26.5 करोड़। कितना? 26.5 करोड़ हेमोग्लोबिन। क्या मिलेगा अपन को कि ईच RBCs कंटेन 26.5 करोड़ हेमोग्लोबिन अपन को मिलता है। इसको अपन बोलते हैं यहाँ पर अप्रोक्सीमेटली टू सेवन, 270 मिलियन जो है कुछ रेफरेंस में अपन को लिखकर बताता है कि 270 मिलियन, और वैसे इसको अपन देखेंगे तो ये रहता है अपने पास में 265 मिलियन। एक अपन ने जो है बता दिया इसके लिए स्पेसिफिक कितना रहता है ये 26.5 करोड़। कितना बता देंगे इसको अपन यहाँ पर 26.5 करोड़। ईच RBCs कंटेन हाउ मेनी हेमोग्लोबिन, तो ये करते हैं अपने पास में कि ईच RBCs कंटेन 26.5 करोड़ हेमोग्लोबिन। हो गया यहाँ तक क्लियर। पहला अपन ने देखे इसका कि शेप किस तरह से रह रहा है। शेप अपन ने देखे कि बाइकॉनकेव एंड इन्यूक्लिएटेड, मतलब डिवाइड ऑफ न्यूक्लियस, न्यूक्लियस जो इसका न्यूक्लियस इसके अंदर एब्सेंट रहता है, न्यूक्लियस इसके अंदर एब्सेंट रहेगा, इसको अपन बोल देते हैं यहाँ पर इन्यूक्लिएटेड। उसी के साथ साथ में सेल के अंदर जितने भी ऑर्गेनल्स है सारे के सारे ऑर्गेनल्स जो है इसके अंदर एब्सेंट है, और सारे के सारे ऑर्गेनल्स एब्सेंट रहने की वजह से जो है कि बेनिफिशियल, इसका बेनिफिट ये भी है कि साइंटिस्ट जो स्टडी करवाते हैं अपन को, साइंटिस्ट अपन को जो स्टडी करवाते हैं किसकी, साइंटिस्ट यहाँ पर स्टडी करवाते हैं Plasma मेम्ब्रेन की। किसकी स्टडी करते हैं अपन, याद होंगी, plasma membrane cell the unit of life के अंदर अपन पढ़ते हैं। तो Plasma मेम्ब्रेन की अपन बात करते हैं तो जो Plasma मेम्ब्रेन आ रही है, एक एक टॉपिक को अपन कवर करते हुए चलेंगे इसमें कि Plasma मेम्ब्रेन जो आ रही है इसकी, तो Plasma मेम्ब्रेन, तो यहाँ पर अपन जो साइंटिस्ट स्टडी करेंगे Plasma मेम्ब्रेन की, तो Plasma मेम्ब्रेन किसकी यूज करते हैं, वो Plasma मेम्ब्रेन यूज की जाती है RBCs की। किसकी Plasma मेम्ब्रेन यूज करेंगे यहाँ पर बोलो, RBCs की Plasma मेम्ब्रेन को यूज किया जाता है। और RBCs की जो Plasma मेम्ब्रेन जो है साइंटिस्ट स्टडी करते हैं, इसको बोलते हैं यहाँ पर डोनांस मेम्ब्रेन। क्या बोला जाएगा बेटा इसको कि RBCs की जो Plasma मेम्ब्रेन आ रही है, plasma membrane means cell membrane या फिर बायो मेम्ब्रेन, क्या बोलते हैं इसको अपन यहाँ पर सेल मेम्ब्रेन भी बोल सकते हैं, पढ़कर आए होंगे, या फिर इसको अपन बोलेंगे यहाँ पर बायो मेम्ब्रेन, सेल मेम्ब्रेन, या फिर बोलो क्या बोलेंगे इसको अपन यहाँ पर सेल मेम्ब्रेन या फिर बायो मेम्ब्रेन। ये जो कि अपने पास में थिन रहती है, लिविंग रहती है, उसका आगे देखना है। और ये जो Plasma मेम्ब्रेन बनी हुई रहती है, ऑलरेडी अपन ने दे, देखते हैं उसको कि Plasma मेम्ब्रेन जो बनी हुई रहती है, ये बनी हुई रहती है अपने पास में प्रोटीन, लिपिड एंड कार्बोहाइड्रेट। किसकी बनी हुई रहती है ये? प्रोटीन, लिपिड एंड कार्बोहाइड्रेट की। तो इसको जो है cell the unit of life के अंदर स्टडी करना है। एक पॉइंट जो एक्स्ट्रा का बता रहा हूँ कि अपन जो बात करते हैं Plasma मेम्ब्रेन।
तो Plasma मेम्ब्रेन इसकी स्टडी क्यों करते हैं? क्योंकि इसकी Plasma मेम्ब्रेन को क्या बोलते हैं साइंटिस्ट यहाँ पर? डोनांस मेम्ब्रेन। क्योंकि इसका जो सेल RBCs का जो सेल्स रहता है इसके अंदर जो है lack of all organelles, cell के अंदर जितने भी ऑर्गेनल्स आ रहे हैं सारे के सारे ऑर्गेनल्स जो है ह्यूमन RBCs जो आ रहा है इसके अंदर एब्सेंट रहते हैं। ह्यूमन RBCs जो आ रहा है इसके अंदर एब्सेंट रहते हैं। ये यहाँ तक कवर हो गया इसका। अब नेक्स्ट अपन लेकर चलते हैं इसको, नेक्स्ट पॉइंट की तरफ अपन बढ़ते हैं इसको कि अपन ने जो है शेप की बात किए थे। शेप अपन ने जो है कौन सा बताया, ह्यूमंस की अपन बात किए हैं। तो ह्यूमंस के अपन जो है यहाँ पर बात किए हैं बेटा, और ह्यूमंस का जो RBCs आ रहा है, है ना, ह्यूमंस का क्या आ रहा है RBCs कितने मिलते हैं अपन को सेल्स इसके अंदर याद होगा five to five point five million M M cube inverse. कितना बता देंगे इसको, five to five point five million M M cube inverse. अब ह्यूमन RBC जो आ रहा है शेप अपन इसका कैसा बताएं इसको, बायकॉनकेव इन शेप। कैसा बताएं इसको अपन यहाँ पर, biconcave and devoid of nucleus. कैसा बता दिया बेटा इसको अपन यहाँ पर, biconcave and devoid of nucleus, मतलब इसका जो है न्यूक्लियस इसके अंदर एब्सेंट है, ये बता देंगे इसको अपन यहाँ पर। तो RBC जो ह्यूमंस आ रहे हैं, RBC किसकी अपन बात कर रहे हैं, RBC कहाँ पर, ह्यूमंस के अंदर अपन देख रहे हैं। और ह्यूमंस जो है किससे बिलोंग करते हैं, थोड़ा सा लेकर जाते हैं इसको अपन एनिमल किंगडम की तरफ भी, है ना। तो ह्यूमन जो है किससे बिलोंग करते हैं, तो ह्यूमंस जो है बिलोंग करते हैं, कौन सी क्लास आती है बोलो, ह्यूमन बिलोंग करते हैं यहाँ पर क्लास मैमेलिया। कौन सी वाली क्लास, हाँ क्लास मैमेलिया, क्लास मैमल से जो है ह्यूमन बिलोंग्स करते हैं। और क्लास मैमेलिया जो आती हैं तो कौन से फाइलम के अंदर आती हैं, कौन से फाइलम के अंदर पढ़ा जाता है, तो फाइलम अपन बताते हैं यहाँ पर फाइलम कॉर्डेटा। कौन सा फाइलम कॉर्डेटा इंक्लूड करता है ना क्लासेस को, कौन कौन सी क्लासेस इंक्लूड करता है, हाँ कौन कौन सी क्लासेस इंक्लूड करेगा, class Chondrichthyes, class Osteichthyes, class Aves, class reptiles, class amphibians, class mammals, या फिर क्लास मैमल्स बोलते हैं अपन, या फिर क्लास मैमेलिया। जब अपन बात करेंगे क्लास मैमेलिया जो आ रहा है, अभी अपन जो है बात कर रहे थे एनसीईआरटी के अंदर पेज नंबर 194 की, क्योंकि ये ऑलरेडी अपन को कहाँ पर लिख कर दिया है पेज नंबर 194 पर। उसके बाद में जो है अपन इसको लेकर जा रहे हैं कहाँ पर, एनिमल किंगडम में। तो क्या बता रहे हैं अपन के क्लास मैमल्स की बात कर रहे हैं। तो क्लास मैमल्स जो अपन को लिख कर दिया एनसीईआरटी में कौन सा चैप्टर में, एनिमल किंगडम में। एनिमल किंगडम में कौन सा, न्यू एनसीईआरटी के हिसाब से कहाँ पर आता है ये, तो न्यू एनसीईआरटी में अपन बताते हैं एनिमल किंगडम में कौन सा पेज नंबर आता है इसका, तो अपन बताते थे इसको पेज नंबर 50। कौन सा रहता है ये, पेज नंबर 50 आ रहा है, लिख, लिख लेते हैं इसको अपन, ठीक है लिख लेंगे कि पेज नंबर कितना, तो पेज नंबर 50। कौन सी एनसीईआरटी, न्यू एनसीईआरटी के अंदर। हाँ ओल्ड एनसीईआरटी भी देखते हैं, ओल्ड एनसीईआरटी में कौन सा, तो ओल्ड एनसीईआरटी में पेज नंबर अपन बता देंगे इसका कितना आता है, ओल्ड एनसीईआरटी में पेज नंबर 59। हाँ वो जो प्लांट किंगडम की अपन बात करते हैं तो प्लांट किंगडम रिड्यूस हो गया, तो वहां से पेज भी इसके जो है कम हो गए यहाँ से। तो अपन ने बात किसकी की है, ये आते है अपने पास में न्यू एनसीईआरटी।
कहां पर मिलेंगे अपन को ये? न्यू एनसीईआरटी के अंदर, और ये ये अपन को मिलेगा ओल्ड एनसीईआरटी पेज नंबर 50 और 51 एनसीईआरटी में देखना रहे इसको। और मैमल्स का जो एक एक लिख लेते अपन मैमल्स के अंदर के मैमल्स की जो है यूनिक कैरेक्टरिस्टिक्स क्या आ रही है, तो अपन को कहाँ पर लिख कर दिया इसने, तो पहले अपन जो है पेज नंबर 50 नई एनसीईआरटी को लेकर चलना है, ओल्ड एनसीईआरटी जिनके पास में है तो वहां पर देख सकते हैं इसको। तो क्लास मेमिलिया की अपन बात करते हैं, तो क्लास मैमल्स जो आ रहा है तो इसका जो है most of the most unique characteristics बताना है इसका। क्या करना है बेटा अपन को यहाँ पर बोलो, मोस्ट यूनिक कैरेक्टरिस्टिक्स। और मोस्ट यूनिक कैरेक्टरिस्टिक्स जो है मैमल्स की कौन सी आती है, तो इसमें जो है मैमल्स के अंदर जो है मिल्क का प्रोडक्शन होता है, और मिल्क का जो प्रोडक्शन होता है तो मिल्क का प्रोडक्शन कौन करता है, तो मिल्क का प्रोडक्शन एक ग्लैंड करता है, और उस ग्लैंड को अपन बोलते हैं यहाँ पर, बोलो कौन सा ग्लैंड रहता है, तो इस ग्लैंड को अपन बोलते हैं इसके अंदर मेमरी ग्लैंड। कौन से वाला? Mammary gland. मोस्ट कॉमन कौन सा आ गया ह्यूमंस के अंदर, most common unique feature humans ये मैमल्स का, तो most common unique feature of mammals की अपन बात कर रहे हैं तो क्या रहता है उसका, मेमरी ग्लैंड्स। और उसके बाद में जो एक और कॉमन फीचर अपन बताते हैं कि presence of hair on the skin, कहाँ पर है हेयर जो प्रेजेंट रहते हैं, कहाँ पर, स्किन पर रहते हैं, एक वो भी जो है एक यूनिक फीचर आता है मैमल्स का, क्लास मेमिलिया से जो बिलोंग करते हैं। और दूसरा जो है मोस्ट कॉमन की अपन बात करते हैं तो मोस्ट कॉमन यूनिक कैरेक्टरिस्टिक जो है कौन सा आता है इसका, तो most common unique characteristics of mammals, जहां से जो है मिल्क का प्रोडक्शन करता है, और मिल्क का प्रोडक्शन जो करता है तो एक ग्लैंड करता है, और उस ग्लैंड को अपन कौन सा बोलते हैं, उस ग्लैंड को बोला जाता है यहाँ पर मेमरी ग्लैंड। कौन सा ग्लैंड बोलेंगे इसको अपन यहाँ पर, मेमरी ग्लैंड बोलते हैं, जिसके अंदर जो है हार्मोन्स अपन को मिलते हैं। कौन कौन सा मिलेंगे अपन को वहां पर, हार्मोन्स याद होंगे, हार्मोन्स अपन जो है कौन कौन से बता दें इसके अंदर, prolactin, PIH, prolactin inhibiting hormones, leptin hormones, इस तरह के जो है हार्मोन्स अपन को कहाँ पर मिलते हैं, ये हार्मोन्स अपन को जो है मेमरी ग्लैंड के अंदर मिलते हैं। लेकिन उतना ज्यादा डिटेल अपन को स्टडी नहीं करना है। ये एनिमल किंगडम में जो है न्यू एनसीईआरटी में पेज नंबर 50 और ओल्ड एनसीईआरटी में जो है पेज नंबर 59 पर लिख कर दिया है क्लास मैमल्स के बारे में। वहां पर वहां से एक स्टेटमेंट अपन उठाए हैं कि most of the most common unique characteristics of mammals तो कौन सा आता है, तो इसके अंदर जो है मेमरी ग्लैंड मिलता है, और मेमरी ग्लैंड क्या करता है, ये जो है मिल्क का प्रोडक्शन करता है। तो मिल्क का प्रोडक्शन करता है ग्लैंड, वो ग्लैंड कौन सा आता है यहाँ पर, मेमरी ग्लैंड। तो इसी मैमल से जो है बिलोंग करते हैं। बात कहाँ से निकली थी अपनी ह्यूमंस के RBC से, और उसको अपन लेकर चले गए हैं क्लास तक। तो अब क्लास तक लेकर ही आ गए हैं उसको क्लास मेमिलिया तक। तो उसका अपन देख लेते हैं कि कुछ एक्सेप्शन जो है क्लास मेमिलिया से कि कुछ आते हैं अपने पास में RBCs, कुछ मैमल्स के ऐसी एग्जांपल अपने पास में आती हैं जिसमें अपन बताते हैं कि RBCs का शेप जो है चेंज रहता है। अब उसकी अपन बात कर लेते हैं।
तो कुछ एक्सेप्शन जो है क्लास मैमिलिया की अपन ने बात की है, है ना, और क्लास मैमल्स की अपन बात कर रहे हैं तो क्लास मैमल्स के अंदर एक एक्सेप्शन, एक्सेप्शन जो है दो बता देंगे यहाँ पर, चलो ठीक है। इसके अंदर जो है क्लास मैमल्स की अपन बात करते हैं तो इसमें जो है एक्सेप्शन अपन को बताना है, और एक्सेप्शन जो आता है तो इसमें एक्सेप्शन अपन बता देते हैं कैमल एंड लामा। कौन सा वाला बता देंगे बेटा, बोले इसके अंदर कैमल एंड लामा जो है यहाँ पर एक्सेप्शन आता है। इसके RBCs का अपन शेप देखते हैं, किसका, कैमल और लामा की अपन बात करते हैं तो इसके RBCs का अपन जो है यहाँ पर शेप देखेंगे तो इसके RBCs का शेप अपन को मिलता है, किस तरह से मिलेगा, तो इसके RBCs का शेप अपन को मिलता है बाइकॉन्वेक्स। कैसा मिलेगा शेप इसके RBCs का, इसके RBCs का शेप अपन को मिलेगा बाइकॉन्वेक्स एंड ओवल शेप। कैसा मिलेगा अपन को ये, बाइकॉन्वेक्स, कॉनकेव नहीं, क्या बोलेंगे इसको अपन यहाँ पर, बाइकॉन्वेक्स एंड ओवल शेप। तो याद क्या रखना अपन को यहाँ पर, ओवल शेप जो है इसका RBCs अपन को मिलता है, किसका, कैमल एंड लामा का। हो गया यहाँ तक क्लियर। अब उसके बाद में जो है अपन बात करते हैं RBCs का, एनसीईआरटी अभी बाकी है बेटा कवर करना उसको। इसके बाद में अपन बात करते हैं लाइफ स्पैन की। अब लाइफ स्पैन किसका देखना है, तो लाइफ स्पैन अपन बात करेंगे यहाँ पर ह्यूमन RBCs की। किसका देखना है इसमें लाइफ स्पैन अपन को, ह्यूमन RBCs का अपन को जो है लाइफ स्पैन देखना है। और ह्यूमन RBCs का जो लाइफ स्पैन रहता है एनसीईआरटी अपन को जो लिखकर देती है ये रहता है 120 डेज। कितना है, 120 डेज जो है ह्यूमन RBCs का लाइफ स्पैन है, पहला पॉइंट। दूसरी अपन बात करते हैं यहाँ पर कुछ और एक्स्ट्रा अपन पढ़ेंगे, एक्स्ट्रा अपन जो है इसके अंदर ऐड करते हैं। अब एक्स्ट्रा अपन को जो है क्या ऐड करना है इसमें, तो यहाँ पर ह्यूमन से अपन ने बात की है। अब इसके बाद में जो है ह्यूमन से रिलेटेड, तो यहाँ पर कौन सा वाला न्यू बॉर्न बेबी की अपन बात कर लेंगे। किसकी बात करेंगे हम यहाँ पर, न्यू बॉर्न बेबी की, है ना, छोटे छोटे बच्चे आते न्यू बॉर्न बेबी। तो न्यू बॉर्न बेबी के अंदर जो RBCs अपन को मिलता है उसका लाइफ स्पैन रहता है अपने पास में, उसका लाइफ स्पैन अपन बताते हैं हंड्रेड डेज। कितना रहेगा इसका, हंड्रेड डेज। चलो ठीक है। उसके बाद में एक और अपना चैप्टर एनसीईआरटी के अंदर अपन को दिया हुआ है, यूनिट नंबर कितना आता है उसका, तो यूनिट नंबर थर्ड अपन बताते हैं, जिसके अंदर जो है यूनिट नंबर सेकंड आता है, है ना, क्योंकि यूनिट फर्स्ट हो गया diversity in living world, unit number second जिसके अंदर जो है स्ट्रक्चरल, जिसके अंदर जो है मॉर्फोलॉजी और एनाटॉमी अपन को प्लांट्स की भी पढ़नी रहती है और एनिमल्स की भी पढ़नी रहती है। तो उसमें जो चैप्टर आता है नेक्स्ट कौन सा नंबर का चैप्टर बताते हैं अपन उसको, chapter number seven structural organisation in animals, जिसको अपन एनिमल टिश्यू बोलते हैं। तो ओल्ड एनसीईआरटी के अंदर जो लिख कर दिया था तो वहां पर उसने तीन से चार ऑर्गेनिजम्स को वहां पर इंक्लूड किया था। उसी के साथ साथ में जो है टिश्यू को भी पढ़ा कर दिया था, टिश्यू को जो है बता कर दिया था। और वहां पर अब क्या किया है कि एनसीईआरटी में से सब रिड्यूस कर दिया। उसमें अर्थवॉर्म था, पहले कॉकरोच था, उसके बाद में अपन देखते हैं तो फ्रॉग, तो फ्रॉग उसने अभी भी रखा है, तो फ्रॉग को ही अपन जो यहाँ पर इंक्लूड करेंगे। एक ऑर्गेनिजम्स अपन ले रहे हैं यहाँ पर, कौन सा वाला फ्रॉग को अपन लेंगे।
और इसमें क्या किया है कि प्रैक्टिकल बायोलॉजी कर कर दिया है, जिसमें कॉकरोच को भी ऐड कर कर दिया है, तो भी देखना है। तो कौन सा दिया अपन को एनसीईआरटी के अंदर अभी प्रेजेंट में जो है तेईस चौबीस के रैशनलाइज एनसीईआरटी आ रही है। तो फ्रॉग को अपन देखते हैं। तो फ्रॉग के RBCs की अपन बात करते हैं। किसकी बात करें अपन यहाँ पर बोलो? फ्रॉग के अंदर जो RBCs आ रहा है तो फ्रॉग के RBCs का लाइफ स्पैन कितना रहता है? तो फ्रॉग के RBCs का लाइफ स्पैन अपन बताते हैं, ये भी रहता है हंड्रेड डेज। कितना रहेगा इसका भी? हंड्रेड डेज जो है इसका लाइफ स्पैन रहता है। अब आ जाओ वापस से ह्यूमंस की तरफ के लाइफ स्पैन अपन ने कितना बताया ह्यूमन RBCs का? वन ट्वेंटी डेज। कितना बताया है इसको अपन ने यहाँ पर? वन ट्वेंटी डेज। अब वन ट्वेंटी डेज होने के बाद में जो है RBCs को क्या होना है? तो वन ट्वेंटी डेज जैसी एंड हो रहा है इसके, तो आफ्टर वन ट्वेंटी डेज जो है ह्यूमन RBCs डिस्ट्रॉय हो रहा है। ह्यूमन की अपन बात कर रहे हैं अभी, तो यहाँ पर क्या हो रहा है कि आफ्टर वन ट्वेंटी डेज, वन ट्वेंटी डेज के बाद में क्या हो रहा है कि RBCs आर डिस्ट्रॉय। क्या हो जाएंगे यहाँ पर? RBCs आर डिस्ट्रॉय। और RBCs जब डिस्ट्रॉय हो रहे हैं तो डिस्ट्रॉय होने के बाद में जो है कहां पर जाते हैं? तो RBCs जो है डिस्ट्रॉय होने के बाद में, अरे अपन जब डिस्ट्रॉय होते हैं, अपन डिस्ट्रॉय होने के बाद में कहां पर जाते हैं? कहां पर जाते हैं बोलो? कब्रिस्तान के अंदर, है ना, दफन होने के लिए लेकर जाते हैं, अपन को दफन करते हैं। तो उसी तरह से जो है यहाँ पर RBCs भी क्या हो रहे हैं? डिस्ट्रॉय हो रहे हैं। और कब हो रहे हैं? आफ्टर वन ट्वेंटी डेज। तो अपन को जो है कहां पर लेकर जाते हैं? कब्रिस्तान के अंदर। तो यहाँ पर भी इसको कहां पर लेकर जाएंगे? कब्रिस्तान के अंदर। मतलब क्या बोलते हैं इसको अपन यहाँ पर? तो डिस्ट्रॉय होने के बाद में इसको लेकर जाए, इसको लेकर जाते हैं कहां पर? ग्रेवयार्ड ऑफ RBCs. मतलब क्या हो रहा है बोलेंगे ना इसको अपन, इसको कहां पर लेकर जा रहे हैं? तो इसको लेकर जाते हैं ग्रेवयार्ड ऑफ RBCs में। कहां पर लेकर जाएंगे इसको? Graveyard of RBCs. तो अपना ग्रेवयार्ड क्या है? कब्रिस्तान में अपन को लेकर जाते हैं, है ना। और यहाँ पर जो RBCs की अपन बात करेंगे तो ग्रेवयार्ड ऑफ RBCs जो आ रहा है इसको बोला जाता है यहाँ पर स्प्लीन। क्या बोलेंगे अपन? ग्रेवयार्ड ऑफ RBCs, स्प्लीन। और spleen is also known as, तो इसको बोलते हैं अपन यहाँ पर blood bank. Spleen is also known as, इसको बोला जाता है बेटा यहाँ पर ब्लड बैंक। और एक स्टेटमेंट आउट ऑफ एनसीईआरटी लिखना है कि every day, every day one percent RBCs are destroy. क्या हो रहा है यहाँ पर? Every day one percent RBCs are destroy and one percent RBCs are and one percent RBCs are new generate. क्या हो जाएगा यहाँ पर कि डेली जो है।
RBCs कितने डिस्ट्रॉय होंगे, आउट ऑफ एनसीईआरटी स्टेटमेंट है कि every day, every day 1% RBCs are destroy and 1% RBCs are new generated. तो यहाँ पर अपन ने आज एक टॉपिक कवर किए हैं, Formed Elements से जो बिलोंग करता है। Formed Elements कितना परसेंट था? 45%। और उसी Formed Elements के अंदर अपन ने बताया है कौन से वाला टॉपिक, पहला erythrocytes, that is RBCs, red blood cells, इसको अपन ने टॉपिक को कवर किए हैं। एनसीईआरटी के अंदर जितना पॉइंट दिया है उसको अपन ने कवर किए है साथ ही साथ, और उसी के साथ साथ अपन ने जो इसको आउट ऑफ सिलेबस भी लेकर गए हैं। और आउट ऑफ सिलेबस अपन इसको जो लेकर जा रहे हैं तो अपन को क्या करना है, बेस को अच्छा स्ट्रांग करना है। अपना जो बेसिक है, बेसिक को क्या करना है, मजबूत करना है। तो बेसिक को स्ट्रांग करना है तो फिर देखते रहे यही lecture, और lecture को जो है कंटिन्यू देखना है। Lecture जो अपने पास में lecture फर्स्ट अपन ने डाले हैं, अपलोड किए, अपलोड किया गया है पहला lecture फर्स्ट, और उसकी जो है lecture फर्स्ट अगर आपको नहीं मिलता है तो उसकी लिंक जो है इसी lecture के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएंगी। और उसी के साथ साथ में जो अपन ने आज lecture सेकंड कवर किए हैं, और lecture सेकंड में जो है Formed Elements, Formed Elements से erythrocytes, erythrocytes is also known as RBCs, red blood cells वाला टॉपिक अपन ने जो है कवर किए हैं। यहाँ तक जो एक टॉपिक अपना कवर हो गया है। और इसके बाद में अपन जो है नेक्स्ट lecture लेकर आएंगे डब्ल्यूबीसीज का, ल्यूकोसाइट्स का। ल्यूकोसाइट्स को अपन जो है कवर किए करेंगे कि ल्यूकोसाइट जो है उसका फंक्शनिंग भी अपन को देखना है, कितना परसेंट रहता है, वर्क क्या करता है, लाइफ स्पेन भी उसका कितना रहता है, उसको अपन जो है नेक्स्ट lecture के अंदर lecture नंबर थर्ड के अंदर कवर करेंगे। और इससे रिलेटेड कोई भी क्यूरीज रहती है तो कमेंट्स करना है। और उसके बाद में जो इससे रिलेटेड आपको क्वेश्चन चाहिए तो उसके लिए जो है हमारा एक Telegram Channel है जिसका नाम है Ideal Coaching Classes Akola, उसकी लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। डिस्क्रिप्शन में जाकर उस पर क्लिक कर कर जो है चैनल को ज्वाइन करना है, और ज्वाइन करने के बाद में जो है इस lecture से सारे अपडेट जो है आपको Telegram Channel Ideal Coaching Classes Akola पर मिल जाएंगे। और इसकी लिंक जो ऑलरेडी मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, तो डिस्क्रिप्शन में जो है लिंक पर क्लिक करने के बाद में जो है चैनल को ज्वाइन कर लें। और उसके बाद में जितने भी आपको अपडेट चाहिए या फिर इससे रिलेटेड जो है क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चन पेपर चाहिए, उसकी पीडीएफ चाहिए, तो आप जो है कमेंट्स में बताइए, उसकी पीडीएफ भी अपन जो है Telegram Channel पर अपलोड कर देंगे। और साथ ही साथ जितनी भी क्यूरीज आपको आ रही हैं वो भी अपन जो है उसी चैनल पर जो Telegram Channel है वहां पर आपकी जो क्यूरीज है उसको भी अपन वहां पर सॉल्व कर लेंगे। और उसी के साथ साथ में आपको जो है Telegram Channel पर मॉक टेस्ट मिलेगा, जो ड्रॉपर्स है, जो ड्रॉपर्स है उनके लिए जो है खास रहता है कि मॉक टेस्ट की जो है प्रैक्टिस करना है। तो 720 मार्क का जो मॉक टेस्ट रहता है तो चैप्टर वाइज जो उसका शेड्यूल बना हुआ है, चैप्टर वाइज टॉपिक वाइज आपका जो है वहां पर मॉक टेस्ट भी है 720 मार्क का। तो वहां पर जो है चैनल, चैनल को ज्वाइन कीजिए, और चैनल को ज्वाइन करने के बाद में जो है वहां पर उसकी पीडीएफ को डाउनलोड कीजिए। पीडीएफ को डाउनलोड करने के बाद में पेपर को सॉल्व करो, उसकी जो अच्छी अच्छे से प्रैक्टिस करते रहे। इसके बाद में अपन जो है lecture नंबर थर्ड लेकर आएंगे, देखते रहना।
White blood cells. अभी जो है lecture नंबर थर्ड के अंदर अपन कौन सा टॉपिक कवर करेंगे, leucocyte, that is white blood cells. तो देखते रहिए आपका अपना प्यारा सा beautiful channel ideal coaching classes Akola. अब इसके बाद में अपन lecture थर्ड लेकर आएंगे, तब तक जो है इस lecture को आप कंटिन्यू कीजिए, इसको कंप्लीट कीजिए। कंप्लीट करने के बाद में इसकी नोट्स बनाएं और नोट्स बनाने के बाद में जो है इसकी क्वेश्चन प्रैक्टिस कीजिए। क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए अगर क्वेश्चन आपको कम पड़ती है तो कमेंट्स कीजिए। कमेंट्स करने के फौरन बाद आपको जो है उसकी अपडेट अपने Telegram Channel पर मिल जाएंगी। ठीक है, थैंक यू।